वेलकम बैग इस कुश्चन में एक ऐसा आरेंजमेंट का कंटेनर है तीन कंटेनर है पहले वाले कंटेनर में नाइट्रोजन दूसरे में नाइट्रोजन तीसरे में हैट्रोजन इसका वॉल्म 1 लीटर इसका 1.5 लीटर फिर बोला है कि इसके अंदर जो प्रेशर है वो है 635 मिली मीटर इसके अंदर जो प्रेशर है वो है 212 मिली मीटर और इसके अंदर जो प्रेशर है वो 418 मिली मीटर फदर बोलता है ये जो वाल था ना जिसने रोक रखा था इन दोनों को मिक्स होने से यह हटा दिया गया यह भी हटा दिया गया मतलब अब ग्यास यहां से यहां कंटिनुवसली कहीं भी भूम सकते हैं तो बोलता है हटाने के बाद यह जो सिस्टम क्रियेट हुआ इसका टोटल प्रेशर क्या होगा सो देखो अभी यहां नाइट्रोजन यहां नाइट्रोजन यहां हाइट्रोजन बाद में क्या होगा जब खोल जाएंगे यह वाल्व तो हाइड्रोजन यहां भी आ जाएगा यहां भी आ जाएगा और यहां भी रहेगा नाइट्रोजन के साथ भी यही होगा यहाँ कुछ nitrogen, यहाँ कुछ nitrogen और यहाँ कुछ nitrogen पर हम लोग को एक बात पता है total number of moles will be equal to total number of moles in these three let's say यहाँ पर N1 mole है N1 mole, यहाँ N2 moles है यहाँ N3 moles है so total mole initially कितना सारे gas के, सिर्फ nitrogen की बात नहीं कर रहा हूँ N total initially to initial moles total equal to N1 plus N2 plus N3 होगा तो final भी तो वही होगा ना final mole क्या होना चाहिए final mole होना चाहिए N1 plus N2 plus N3 क्योंकि कोई gas leak नहीं किया है कोई नया gas आया नहीं है अब देखो I can say यहाँ pressure, यहाँ pressure, यहाँ pressure equal होगा ना तो उसको हम लोग बोलेंगे P final और इन तीनों container में same pressure होगा connected container will always have same pressure P final जो हम लोग को निकालना है V final कितना होगा V final कुछ नहीं होगा तीनों का summation हो जाएगा ना 1 liter 1 liter और half liter तो हो जाएगा 2.5 liter T final जेको temperature constant माना गया है तो T final is equal to 300 Kelvin N final निकाल सकते हैं N final is equal to N1 plus N2 plus N3 बट N final का लिख सकता हो हम है P final V final by R into T final लिख सकता हूँ So my N final is P final V final by R T final ठीक है Which is equal to N1 plus N2 plus N3 N final is equal to this तो अब जेको N final is equal to N1 plus N2 plus N3 N1 क्या होगा इसका मूल क्या होगा P1 V1 by R T1 इसका प्रेशर P1 इसका वॉल्यूम V1 by R into T T common है सबके लिए R भी सबके लिए common है तो यहाँ पर हो जाएगा N1 की जगा P1 V1 by R T N2 की जगा P2 V2 by R T और इसकी जगा P3 V3 by R T होगा ना So I can say N final is N1 plus N2 plus N3 This is my N final तो इसकी जगा मैं क्या लगा सकता हूँ यह लगा सकता हूँ और T final क्या होगा T है ना सबके लिए common T चल रहा 300 के लिए तो मैं इसको यहाँ प्लेस कर देता हूँ तो P final V final by R T final को T लिख दी है ठीक है सबका T common is equal to P1 V1 plus P2 V2 plus P3 V3 divided by R T R T आर T क्यांस है तो मेरा क्या आ रहा है मेरा आ रहा है P final is equal to P1 V1 plus P2 V2 plus P3 V3 divided by V1 plus V2 plus V3 वो V final है ना इसको यह क्या है यह V final था V final था दो मैंने लिख दिया ठीक है अब place करना है और answer आए P1 को place करेंगे 635 तो P final is equal to 635 into 1 V1 था प्लस 2012 into 1 प्लस 418 into 0.5 divided by V1 plus V2 plus V3 क्या आने वाला ना कर लिजिएगा इसको solve कीजिए आएगा 422 mm P final बट अपना answer जो है mm में नहीं है अपना answer ATM में है देखिए चार option तो हम लोग करना क्या है हम लोग को simply P final पता है 422 mm है तो कितना ATM हो जाएगा 422 by 760 ATM solve कीजिए आएगा 0.56 ATM तो इसके अंदर pressure हो जाएगा 0.56 ATM ठीक हैं? ठैंक यूँ